अस्सलामुअलैकुम and welcome back to the mother vlogs. Mother vlogs में आप सभी का वेलकम है। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्या cucumber और carrot खाना प्रेगनेंसी में सेफ़ है, खा सकते हैं फिर या नहीं, इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। और मेरे जो सभी वीडियोस होते हैं वो एक सर्वे के मुताबिक जो सर्च किए जाते हैं, जो क्वेश्चन के आंसर्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। अगर मेरी लैंग्वेज आपको समझ में भी नहीं आ रही है तो आप पढ़ लें और पढ़ने से आपको पूरी वो नॉलेज प्रोवाइड हो सकें। इसी इंटेंशन के साथ मैं अपनी वीडियोस की ये इस तरीके के वीडियोस बनाने की जो ये कोशिश जो कर रही हूँ उसमें आ, मुझे ज़्यादा सक्सेस तो नहीं मिल रही है, फिर भी अगर किसी की हेल्प होती है तो मुझे बहुत अच्छा फील होगा, ताकि एक मदर तक जो सही इंफॉर्मेशन है मेरी इस वीडियो के फॉर्म में उन तक पहुँचे। बस यही इंटेंशन है मेरी इस वीडियो के बनाने का, जो मेरा पर्पस है यही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video. Can a pregnant woman take carrot and cucumber? क्या माँ ककड़ी और गाजर खा सकती है प्रेगनेंसी में? तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलिए, is eating carrot and cucumber safe during pregnancy? तो हाँ, cucumber और carrot खाना सेफ है, गाजर और ककड़ी खाना। Carrot and cucumber are consider safe to eat during pregnancy, but excessive consumptions can lead to a allergic reactions, gas formation, belching, indigestions and frequent urination, so eat in moderations. तो बहुत ज़्यादा खाने से थोड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो इसे थोड़े फॉर्म में लेने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, कहा गया है। तो कई लेडीज़ को ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें खाने से एलर्जी वगैरह भी हो सकती है। अगर आपको एलर्जी वगैरह है तो आप अवॉइड कर सकते हैं, अगर आपको एलर्जी नहीं है तो आप ज़रूर लीजिएगा। एलर्जिक रिएक्शन जो कुछ लेडीज़ होते हैं उन्हें एलर्जी भी होती है, तो उनके बारे में भी ये कहा गया है। गैस फॉर्मेशन यानी कई लेडीज़ को गैस की प्रॉब्लम भी हो सकती है, तो आप अवॉइड कर सकते हैं अगर आपको होती है। ब्लीचिंग वगैरह यानी इरिटेशन वगैरह भी होता है कई लेडीज़ को। फिर डाइजेशन की प्रॉब्लम भी होती है carrot वगैरह खाने से कईयों को। और फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, जी हाँ, खीरा जो है वो कोल्ड माना जाता है, तो बार बार यूरिनेशन भी हो सकता है। तो इसलिए हर चीज़ को आप एक लिमिट में खाइएगा और एक ही टाइम खाइएगा डे में, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मेरी एक्सपीरियंस के बेस पर बोल रही हूँ। मैं अगर डे में कुछ भी चीज़ वन टाइम खाऊं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। वन टाइम से अगर मैं उसे ज़्यादा कंज्यूम करती थी तो मुझे थोड़ी प्रॉब्लम होती थी। जी हाँ, ये मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस की बेस पर आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, because I am four kids mom. तो मेरा जो फोर प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस रहा, हर टाइम एक डिफरेंट एक्सपीरियंस रहा है।
तो उस एक्सपीरियंस के बेस पर कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ताकि आपको जो मेरे साथ प्रॉब्लम्स हुई हैं वो कईयों के साथ ना हो। तो यही इंटेंशन के साथ मैं अपनी फोर प्रेगनेंसी की जो जर्नी है उसको शेयर करती हूँ इस वक्त, because मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस, डाउट्स जो थे मेरे वो कई बार क्लियर ही नहीं हुए हैं और मैं हर दिन ढूंढते रहती थी इसका रीज़न, सल्यूशन, वजह, तो मुझे नहीं मिले। तो मैं चाहती हूँ कि जो मेरे चैनल पे आए उन्हें हर एक क्वेश्चन का आंसर मिले, हर एक प्रॉब्लम का सल्यूशन मिले। तो इस इंटेंशन के साथ वीडियोस बनाने का जो पर्पस है वो मैंने स्टार्ट किया है। तो आप लोगों को अगर अच्छा लगता है मेरे चैनल से जुड़िएगा और मेरे चैनल का हिस्सा बनिए और अपनी हर एक क्वेश्चन जो आपके हैं वो कमेंट में लिखिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो do like share subscribe. Thank you for watching.